Hello students, welcome back. आज का हमारा टॉपिक है Operator Overloading. ये क्वेश्चन एग्जाम में थ्री टू फोर मार्क्स के लिए आता है और समटाइम्स फाइव मार्क्स का एक आधी प्रोग्राम भी पूछा जा सकता है। बट आज हम इसकी theory नहीं देखने वाले हैं। सबसे पहले हम आज इसका Programs करके देखेंगे, थोड़ा सा यूज टू हो जाएंगे Operator Overloading से, then हम स्विच करेंगे theory टॉपिक के तरफ। जब एक बार आपको समझ जाए कि Operator Overloading कैसे काम करती हैं तो उसके theory टॉपिक समझना भी बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो उसमें से भी हमने एक टॉपिक चूज किया है गाइज Operator Overloading में से, overloading unary operator. देखो गाइज, हम दो टाइप के ऑपरेटर ओवरलोड कर सकते हैं, एक होता है यूनरी और दूसरा होता है बाइनरी। तो हमने चूज किया है Unary operator. ये टॉपिक पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा ऑपरेटर के बारे में नॉलेज होना चाहिए, बेसिक नॉलेज होना चाहिए, और वो आपको है क्योंकि यहाँ तक हम पहुंचे इसका मतलब ऑफकोर्स आपको ऑपरेटर वगैरह समझते हैं। तो गाइज डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हमने एक क्लास चूज किया है। एज यूजुअल हमारा कोई भी नया टॉपिक होगा तो हम इसी क्लास का यूज करते हैं और ये बहुत ही सिंपल क्लास होता है, इसमें आप कंसेप्ट अच्छे से समझ सकते हैं। तो इसके अंदर आए हम क्लास के अंदर और यहाँ पे एक प्राइवेट वेरिएबल मैंने डिक्लेयर किया है। वेरिएबल का आप नाम देख सकते हैं, इंटीजर ए है। तो इसी में गाइज हम एक पब्लिक सेक्शन बना देते हैं और पब्लिक सेक्शन में आप एक यहाँ पे एक फंक्शन बनाते हैं guys, as usual void get data नाम का मैंने यहाँ पे फंक्शन बनाया है। और पता है गाइज ये हमारे लिए क्या करेगा, इस ए की वैल्यू रीड करेगा। तो बहुत सारे वे होते हैं वैल्यू रीड करने गाइज, आपको आइडिया है अच्छे से। आप यूजर से वैल्यू मांग सकते हैं मैसेज करके, यहाँ पे सीन लिख सकते हैं। इवन आप क्या कर सकते हैं, मेन में वैल्यू रीड कर सकते हैं और यहाँ पे वैल्यू पास कर सकते हैं। तो जो भी आपको तरीका आसान लगता है आप वो कर सकते हैं। तो मैं क्या कर रहा हूँ पता है गाइज, वहां से वैल्यू रीड करूंगा या वहां से वैल्यू, वहां से in the sense guys main से वैल्यू मैं पास करूंगा और वो वैल्यू मैं कहाँ पे स्टोर करूंगा, एक्स में स्टोर करूंगा। यानी अल्टीमेटली मैं क्या कर रहा हूँ गाइस, आपको समझ रहा है ना, मैं एक वैल्यू रीड कर रहा हूँ। तो जो भी वैल्यू हमने रीड की है ये, ये क्लास उसे क्या करेगा, डिस्प्ले करेगा, दैट्स इट। ऐसे हमारे यहाँ पे दो मेंबर फंक्शंस हैं। तो यहाँ पे आप एक सी आउट में मैसेज लिख दोगे और ए की वैल्यू हम डिस्प्ले करेंगे। इसके बाद कुछ और भी प्रिंट हो सकता है, इसलिए हमने यहाँ पे एंडल लगा दिया है। तो ये हमारा बेसिक सा नॉर्मल सा क्लास है। इसके पहले भी हमने बहुत बार ये क्लास देखा होगा। किसी ने पूछा गाइस कि ये क्लास क्या करता है, तो आपका सिंपल सा जवाब होना चाहिए कि ये एक नंबर रीड करता है और उसको वो डिस्प्ले करता है। बस एक रीडिंग और डिस्प्ले करने का ये काम कर रहा है ना हमारा क्लास। तो इतना ही हमारे इस क्लास का काम है। तो गाइज हम स्विच करते हैं मेन के तरफ और पहले एक छोटा सा कंसेप्ट देख लेते हैं कि यूनरी ऑपरेटर वगैरह कैसे काम करते हैं। तो मैंने एक नॉर्मल सा यहाँ पे बिल्ट इन डेटा टाइप वाला वेरिएबल बनाया है, यानी कि इंटीजर एन बनाया है, ठीक है। इंटीजर गाइज एक बिल्ट इन डेटा टाइप है, इसे प्राइमरी या बेसिक डेटा टाइप भी कहा जाता है, क्योंकि इसकी कोडिंग आपने थोड़ी लिखे है ना, ये कंपाइलर में पहले से ही प्रेजेंट है, बिल्ट इन है, ओके। इसको बस आपको डायरेक्ट यूज करना है। तो जब हम डिक्लेरेशन करते हैं तो क्या होता है गाइज, आपको पता है ना, इंटीजर की पूरी प्रॉपर्टी इस वेरिएबल के अंदर आ गई है। तो क्या इसे इनिशियलाइज कर सकते हैं हम? यस, इनिशियलाइज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टेन इनिशियलाइज किया है। इतना सिंपल सा ये इनिशियलाइजेशन वाला टॉपिक है। और अब देखो गाइज, मैं एक ऑपरेटर का यूज कर रहा हूं।
शायद आपने इस ऑपरेटर के बारे में सुना भी होगा। इसका, इस ऑपरेटर का नाम है इंक्रीमेंट ऑपरेटर। ओके गाइस, और ये एक यूनरी ऑपरेटर है। अब यूनरी ऑपरेटर मतलब कौन से ऑपरेटर होते हैं? जिस ऑपरेटर को वर्क करने के लिए बस एक ही ऑपरेंड की या कांस्टेंट की आपको जरूरत पड़ती है या वेरिएबल की जरूरत पड़ती है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये प्लस प्लस वाला ऑपरेटर जस्ट एक ही वेरिएबल के ऊपर काम कर रहा है, कोई और एक्स्ट्रा हमने यहाँ पे वेरिएबल लिया है क्या? नहीं, दैट्स इट। और इसका शायद आपको मीनिंग भी पता है कि n is equal to n plus one, यानी कि n में जो वैल्यू है उसको एक से इंक्रीमेंट करके वो उसी वेरिएबल में ये स्टोर कर देता है, यानी अल्टीमेटली गाइज इसकी वैल्यू क्या हो जाएंगी, 11 हो जाएंगी। अब ये सच में हुई है या नहीं हुई है वैल्यू, इसके लिए हम क्या करेंगे, मैसेज लिखेंगे। तो मैं यहाँ पे दो मैसेज लिखता हूं, इंक्रीमेंट के पहले भी एक मैसेज लिख देते हैं, जैसे कि value of n is equal to n, मतलब कि इंक्रीमेंट होने से पहले इसकी वैल्यू क्या थी वो हम यहाँ पे लिख देंगे। और एक बार हमारा इंक्रीमेंट हो गया गाइस, आफ्टर इंक्रीमेंट हम वैल्यू डिस्प्ले कर देंगे, ऐसा मैसेज लिख के value of n after increment, और उसी n की वैल्यू हम यहाँ पे डिस्प्ले करेंगे। मेरे ख्याल से इतना तो आपको आना ही चाहिए गाइस कि इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट, प्लस, माइनस ये ऑपरेटर कैसे काम करते हैं, तो, तो ही आप फर्दर टॉपिक समझ पाओगे। इसे हम करते हैं कंपाइल, कोई एरर नहीं गाइस। और देखो रन करने के बाद वैल्यू ऑफ एन 10 था and value of n after increment 11 हो गया। सिंपल सा हमारा ये टास्क था, इतना तो आपको समझता ही है। अब हमारे पास ऊपर एक क्लास है, जैसे अर्लियर हमने डिस्कस किया है, इसमें एक वैल्यू आप पास कर सकते हैं और उसे वो क्या कर सकता है, डिस्प्ले कर सकता है। तो देखो गाइस, अगर आपको ऊपर वाले क्लास को अगर एक्सेस करना है तो उस क्लास का आपको क्या बनाना पड़ेगा, ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। तो मैंने नंबर एन वन, एन वन नाम का मैंने एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना दिया है और आपको अभी गेट डेटा नाम के फंक्शन को कॉल करना है। तो मैंने यहाँ पे गेट डेटा नाम का फंक्शन लिखा है गाइस, और देखो यहाँ से मैंने क्या पास किया है, 25 पास किया है। आपको इतना कंफ्यूजन तो नहीं है ना कि सर ने 25 पास क्यों किया है, नहीं करते तो नहीं चलता था क्या? नहीं चलता था गाइस। क्यों नहीं चलता था? क्योंकि फंक्शन को बनाते समय मैंने यहाँ पे अंदर इंटीजर x लिखा है, यानी कि एक argument वहां पे लिखा है, यानी कि इस फंक्शन को अगर आपको कॉल करना है तो एक वैल्यू आपको पास करनी पड़ेगी। तो यहाँ से ये 25 गाइस पता है कहाँ पे जाता है, इस x में कॉपी होता है और देन अल्टीमेटली ये कॉपी हो जाता है n one dot a is equal to twenty five. Okay, internal बात है, ये इंटरनली ऐसा होता है, हम नहीं कर सकते, कंप्यूटर ऐसा ऑटोमेटिक कर देता है, आपको जस्ट कॉल करना है। इतना नॉलेज तो आपको होना ही चाहिए और है शायद। ओके, तो अब क्या करते हैं गाइज, हमने इस वैल्यू को क्या कर दिया है, पास कर दिया है। तो सच में वैल्यू वहां पे गई है कि नहीं है ये जानने के लिए इसे क्यों ना यहीं पे डिस्प्ले कर दिया जाए एक मैसेज के साथ, जैसे कि लिखते हैं हम यहाँ पे value of N one is equal to, ऐसे ही मान लो कि एन वन ने वैल्यू रीड की है तो हमने वहां पे उसको डिस्प्ले कर दी है। तो डिस्प्ले करने का तरीका कैसे गाइज, यहाँ पे डायरेक्ट तो कर नहीं सकते ना, तो हम क्या करेंगे एन वन का यूज करके डिस्प्ले नाम के फंक्शन को कॉल कर देंगे और वो हमारे लिए क्या करेगा, वैल्यू को डिस्प्ले करेगा। तो देखो गाइज यहाँ पे एक नॉर्मल वेरिएबल भी है और एक ऑब्जेक्ट भी है, तो इसे कर देते हैं हम रन और आप देख सकते हैं Value of n is equal to ten आया है and value of n one is equal to twenty five आया है। बस वो एक लाइन में आए हैं तो ये जो वैल्यू आपने डिस्प्ले की है ना ऊपर, उसमें क्यों ना एंडल लगा दिया जाए और फिर से इसे कंपाइल किया जाए तो कोई एरर नहीं। और रन करने के बाद एक थोड़ा सा अच्छे से दिखेगा आपको। देखो guys, value of n one is equal to twenty five आ गया, यानी कि आपने जो वैल्यू पास की है ना वो बराबर उस जाके वेरिएबल में स्टोर हो गई है। और एक यहाँ पे मैं स्लैश एन लगा देता हूँ ताकि और अच्छे से वो प्रिंट हो। इतना तो आपको समझ ही गया होगा कि हमने क्या किया है। और अब देखो गाइज मैं क्या करना चाहता हूँ, एन वन प्लस प्लस करना चाहता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे एन प्लस प्लस किया है ना, मैं यहाँ पे एन वन प्लस प्लस करना चाहता हूँ। गाइज आप यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एन वन ने हमने जो वैल्यू रीड की है, क्यों ना उसकी वैल्यू एक से इंक्रीमेंट हो जाए। एक ही तो वैल्यू रीड की है ना 25, क्यों ना उसका 25 का 26 हो जाए। इतना ही मैं चाहता हूं। और सच में ये होता है कि नहीं होता है ये चेक करने के लिए एक मैसेज लिख देंगे ऊपर जैसे ही, value of n one after increment is equal to, और पता है इसमें सेमीकोलन दे देंगे और उस फंक्शन को हम कॉल करेंगे जो हमारे लिए वैल्यू क्या करता है, डिस्प्ले करता है। चलो इतना एम आपको समझ गया कि मुझे क्या करना था। जैसे मैंने n के साथ प्लस प्लस किया है, उसकी वैल्यू इंक्रीमेंट की है, वैसा ही मैं ये हमारे ऑब्जेक्ट के साथ करना चाहता हूँ जिसका नाम है n1। अगर इसे आप कंपाइल करते हैं गाइस तो अब देखो क्या होता है, एक एरर आया है और एरर अच्छे से देखना कैसा एरर है, इलीगल स्ट्रक्चर ऑपरेशन। और देखो लाइन कहाँ पे हाईलाइट हो रही है, ये वाली लाइन दिख रही है आपको, एरर यहाँ पे है। मतलब पता है गाइज ये ऑपरेशन आप परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, ऐसा आपको वो कंपाइलर बता रहा है। बट गाइज देखो ना, एक n क्या है, n एक हमारा इंटीजर वेरिएबल है। And what about integer, integer एक बिल्ट इन डेटा टाइप है, मतलब n देखा जाए तो एक वेरिएबल है ना इंटीजर का। वैसे ही गाइज अगर यहाँ पे आप अच्छे से ऑब्जर्व करो तो what about n one, n one क्या है, एन वन नंबर नाम के क्लास का ऑब्जेक्ट है। And what is object guys, objects are the variable of the classes. तो नंबर हमारा क्लास है और एन वन भी वेरिएबल है। जैसे ऊपर एन वेरिएबल है, एन वन भी वेरिएबल है गाइज। और पता है इंटीजर जैसे बिल्ट इन डेटा टाइप है, नंबर यानी कि हमारा ये क्लास एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है, मतलब कि ये जो हमारा प्लस प्लस है बिल्ट इन के साथ काम करता है, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जब ऑब्जेक्ट के साथ काम करने की नौबत आती है तो वो एरर देता है। तो ये भेदभाव नहीं हो गया क्या, ऊपर के वेरिएबल के लिए वो वर्क करता है और यहाँ पे ये वर्क नहीं करता है, है ना गाइज। तो इसी भेदभाव को आपको मिटाना है, ओके। और इसीलिए हमें क्या यूज करना पड़ता है, Operator Overloading यूज करना पड़ता है। देखो गाइज प्रॉब्लम क्या है अब कि जो हमारा कंपाइलर है ना, जो डिजाइन किया गया है, उनके जो, उनके अंदर जो ऑपरेटर है, बहुत सारे ऑपरेटर है, अरिथमेटिक ऑपरेटर है, रिलेशनल है, लॉजिकल ऑपरेटर है एंड सो ऑन, बहुत सारे ऑपरेटर C++ में। वो डिजाइन कैसे किए गए हैं पता है, ताकि वो किसके ऊपर काम कर सके, जो हमारे बिल्ट इन डेटा टाइप हैं उनके ऊपर काम कर सके।
Object के साथ काम करने के लिए उन्हें डिजाइन नहीं किया गया है। बट गाइज हमें ऐसा करके दिखाना है। तो अगर ये चीज़ पॉसिबल नहीं है ऑपरेटर के थ्रू, नॉर्मल ऑपरेटर के थ्रू अगर वो पॉसिबल नहीं है, तो आपको इस ऑपरेटर को क्या करना पड़ता है पता है गाइस, ओवरलोड करना पड़ता है। और वही तो हमारा टॉपिक है। Operator Overloading का मतलब ही ये होता है गाइस कि ये जो ऑपरेटर है हमारे, इन्हें हम स्पेशल मीनिंग दे सकते हैं या स्पेशल मीनिंग देते हैं so that they can work with the object just like the built in data type. जैसे वो बिल्ट इन डेटा टाइप के ऊपर काम करते हैं, हम चाहते हैं कि वो ऑब्जेक्ट के ऊपर भी काम करे, तो बस वही हमें अचीव करना है। तो फिलहाल ये चीज़ गाइज हमें पॉसिबल नहीं है, तो इसे मैं हटा देता हूँ, साइड में रखता हूँ। और देखो गाइज, जो चीज़ पॉसिबल नहीं है ना ऑपरेटर से, वो हम फंक्शन से बना सकते हैं। तो देखो फंक्शन कैसे बनाते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, एक ऑब्जेक्ट लेता हूँ, वही ऑब्जेक्ट जिसने वैल्यू रीड की है, और एक फंक्शन बना देता हूँ। बना तो नहीं है बट मान लो कि वो फंक्शन है। देखो गाइज, मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, N one dot increment. Okay, तो हमारे लिए ये फंक्शन क्या करेगा पता है, इंक्रीमेंट करने का काम करेगा और बाद में वो वैल्यू डिस्प्ले कर देगा। डिस्प्ले नाम का फंक्शन, फंक्शन तो बना सकते हैं ना, मैं ऑपरेटर यूज नहीं कर सकता हूँ, बट फंक्शन हम बना सकते हैं। चलो इसे हम फंक्शन बनाते हैं। तो फंक्शन कहाँ पे बना सकते हैं हम, इनसाइड द क्लास बना सकते हैं ना। तो देखो मैंने यहाँ पे वॉइड इंक्रीमेंट लिखा है। तो आप बोलेंगे सर वॉइड क्यों लिखा है? देखो गाइस, क्योंकि वो फंक्शन कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं ना, इसके सामने यूज करते समय इक्वल टू साइन का यूज नहीं हुआ है। अगर इक्वल टू साइन का यूज नहीं हुआ है, इसका मतलब फंक्शन कुछ रिटर्न करता नहीं है। अब रही बात वो रिटर्न करता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, वॉइड लिखा है। अब क्या होता है गाइज, ये फंक्शन को आप डिफाइन कहाँ कहाँ पे कर सकते हैं, एक तो इनसाइड द क्लास कर सकते हैं या तो आउटसाइड द क्लास कर सकते हैं। तो क्यों ना आउटसाइड द क्लास करें। तो देखो आउटसाइड द क्लास कैसे करते हैं, पहले वॉइड लिखो, उसका return data type, then मैंने यहाँ पे नंबर लिखा है, उसका क्लास का नाम, और देन हम फंक्शन का नाम लिख देते हैं इंक्रीमेंट। तो हमारे लिए ये फंक्शन क्या करेगा गाइज पता है, n1 ने जो वैल्यू रीड की है उसको वो इंक्रीमेंट करके दिखा देगा। ओके, तो अब n1 ने क्या रीड किया है, a ही तो वैल्यू रीड की है ना, तो a is equal to a plus one. इस फंक्शन को जो भी कॉल करेगा उसे ये आंसर मिल जाएगा, यानी a plus plus. तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है वो आपको अच्छे से यहाँ पे समझना है। जैसे देखो n1 ने गेट डेटा को कॉल किया है तो हम वहां पे चले गए, n1 ने डिस्प्ले को कॉल किया तो हम वहां पे चले गए, वैसे ही n1 ने इंक्रीमेंट को कॉल किया है तो देखो हम कहाँ पे पहुंचे हैं, हम इस फंक्शन में आए हैं। तो आपको अगेन आइडिया है कि मैंने आपको पहले क्लियरली बताया है कि जो फंक्शन कॉल करता है वो उसके साथ में भी पास होता है, और वो किसके साथ अटैच हो जाता है, इसके अंदर जो वेरिएबल है उसके साथ वो अटैच हो जाता है। तो पता है गाइज यहाँ पे क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट किसका हो रहा है पता है, एन वन डॉट ए का ही इंक्रीमेंट हो रहा है। आप बोलेंगे कैसे, तो वही कंसेप्ट, जो इसको कॉल किसने किया है, एन वन ने कॉल किया है। तो n1 ने जो वैल्यू रीड की थी, तो n1 ने कौन सी वैल्यू रीड की थी गाइस, 25 रीड की थी ना। तो 25 में 1 मिलके कितना हो गया 26, और पता है आप उसे स्टोर कहाँ पे कर रहे हैं, एन वन डॉट ए में स्टोर कर रहे हैं। दैट्स इट। तो मतलब इनडायरेक्टली गाइस, वहां पे डायरेक्ट नहीं हो रहा था ना, तो हमने इस फंक्शन का सपोर्ट लेके उसकी वैल्यू एक से इंक्रीमेंट की है, दैट्स इट। और अब नहीं क्या गाइस, इसे हम कंपाइल करते हैं और चेक करते हैं कि क्या हमने जो किया है उसका सपोर्ट आपको मिला है। देखो कोई भी एरर नहीं, और मैंने यहाँ पे रन किया है। तो जैसे ही आप रन करोगे आप देख सकते हैं पहले हमारे नॉर्मल इंटीजर वेरिएबल थे, 10 का 11 हो चुका है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं ना, value of N one is equal to twenty five and value of N one after increment कितना हो गया 26। तो आपको सपोर्ट मिला ना, मिल गया सपोर्ट, हम मानते हैं। बट क्या ये इस तरीके से दिखता है जैसा बिल्टिंग के साथ वो दिखता है? कहीं पे भी मैंने प्लस प्लस वाला ऑपरेटर यहाँ पे यूज किया है क्या? नहीं किया है। हम पता है क्या करना चाहते हैं, जैसी वर्किंग बिल्टिंग के साथ होती है ना वैसी होनी चाहिए। मुझे स्टिल इसका सपोर्ट चाहिए गाइज एन वन प्लस प्लस का। अभी भी हमारा Operator Overloading का टॉपिक शुरू ही नहीं हुआ है, मैं आपको बता रहा हूँ कि रिक्वायरमेंट कहाँ पे पड़ रही है। फंक्शन से होता है, हमने एग्री भी कर लिया, हमने इसका डेमोन्स्ट्रेशन भी देख लिया है, ठीक है। तो अब नहीं क्या, इसे हम कुछ और तरीके से, अलग तरीके से करके देखते हैं। जैसे कि पहले मैं आपको बता दूं, ऐसा जरूरी नहीं कि यहाँ पे आप बस इंक्रीमेंट नाम का ही फंक्शन बनाओ। अगर मैंने यहाँ पे आईएनसी लिखा, आप देख पा रहे हो ना, मैंने यहाँ पे आईएनसी लिखा, तो मुझे हर जगह पे आईएनसी ही नाम यूज करना पड़ेगा ना, क्योंकि हर जगह पे नाम सेम ही होने चाहिए। तो क्या ये वर्क करेगा क्या गाइज? अभी कर सकता है कि नहीं कर सकता है? ऑफ कोर्स कर सकता है। इसे आप रन करोगे तो स्टिल आपको आंसर दिखने ही वाले हैं। तो अगर आप नाम चेंज करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखो गाइज, इस बार मैं क्या कर देता हूँ, फंक्शन के नाम में क्या यूज करता हूँ, आईएनसी को हटा देता हूँ और इसके जगह मैं प्लस प्लस लिखता हूँ। तो मैंने पता है प्लस प्लस एक फंक्शन का मैं नाम असाइन कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि मेरे फंक्शन का नाम इंक्रीमेंट आईएनसी के बजाय क्या हो जाए, प्लस प्लस हो जाए। तो क्या कंपाइलर आपको अलाउड करता है ऐसा? क्या C++ में हम ऐसे नाम लिख सकते हैं क्या? कभी आपने ऐसे नाम देने की ट्राई किया है किसी वेरिएबल को, फंक्शन को? नहीं किया होगा। करके देखो और कंप्यूटर एरर बताता है, जैसे कि यहाँ पे बताया है। देखो गाइस क्या लिखा है, मेंबर आइडेंटिफायर एक्सपेक्टेड। कंप्यूटर क्या बोल रहा है आपको, यहाँ पे जो आपने लिखा है मुझे एक्सपेक्टेड है कि यहाँ पे आप किसी मेंबर का नाम लिखो। क्यों लिखो? क्योंकि N1 से कॉल कर रहे हैं तो मेंबर को ही कॉल करोगे ना। और मेंबर आइडेंटिफायर, आइडेंटिफायर का मतलब ही क्या होते हैं गाइस, नाम होते हैं। किसको दिए हुए नाम, वेरिएबल को, फंक्शन को, classes को। यहाँ पे हमारे किसको दिया हुआ नाम है गाइस, किसी फंक्शन को दिया हुआ नाम चाहिए। तो बट मुझे प्लस प्लस ही चाहिए, तभी तो वो इससे मैच करेगा ना एन वन प्लस प्लस से। देखो ना, थोड़ी बहुत तो कोडिंग मैच हो रही है ना, यहाँ पे एन प्लस प्लस है, यहाँ पे N one dot plus plus है, बट कंपाइलर अलाउड नहीं करता है। और ये अब जाके गाइस यहाँ पे इसके सामने आपको एक कीवर्ड लिखना पड़ता है जिसका नाम है ऑपरेटर। देखो इंक्रीमेंट नाम का जो फंक्शन था ना, उसके जगह पे आप ऐसा सोचो अब कि मैंने ऑपरेटर प्लस प्लस ऐसा उसको नाम दिया है, बट ये स्पेशल है।
ये ऑपरेटर कीवर्ड है। कंपाइलर आपको अलाउड कर रहा है कि प्लस प्लस नाम का फंक्शन को नाम दे सकते हैं, बस उसके सामने आपको क्या लगाना पड़ेगा, ऑपरेटर ये कीवर्ड लगाना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली अगर अच्छे से कंपेयर किया जाए ना गाइस, ये इंक्रीमेंट नाम के फंक्शन को ही दिया हुआ दूसरा नाम है। तो जरा सोचो, अगर आपने यहाँ पे नाम चेंज किया है तो क्या ऊपर नाम नहीं चेंज करने चाहिए क्या? ऑफ कोर्स करने चाहिए। देखो तो यहाँ पे भी आपको क्या लिखना है, ऑपरेटर प्लस प्लस। वैसे ही गाइस जहां पे डिफाइन कर रहे हैं वहां पे भी आपको लिखना है ऑपरेटर प्लस प्लस। ओके, तो गाइज ये जो मैंने लिखा है ना ऑपरेटर प्लस प्लस, इसे ही बोलते हैं ऑपरेटर फंक्शन। तो ये जो हमारा टॉपिक चल रहा है Operator Overloading, उसमें एक नया टॉपिक आ गया ऑपरेटर फंक्शन। एक दूसरे से ऑफकोर्स वो रिलेटेड है गाइज। Operator overloading अगर आपको अचीव करनी है तो आपको ऑपरेटर फंक्शन का यूज करना पड़ता है। तो ये जो मैंने डिफाइन किया है, कॉलिंग किया है, डिक्लेयर किया है, सब कुछ क्या है, ऑपरेटर फंक्शन है। और क्या इसका यूज करके अब प्रोग्राम रन किया जा सकता है? चलो कंपाइल करते हैं। कंपाइल तो मैंने यहाँ पे कर लिया गाइस, और अब करते हैं इसे हम रन। और देखो रन करने के बाद आपको आंसर क्या मिलता है, सेम आंसर बराबर मिल रहा है, 25 का 26 हो गया। थोड़ी सी वैल्यू चेंज कर देते हैं गाइज यहाँ पे। अब यहाँ पे मैं 30 लिख देता हूँ, तो आंसर क्या चाहिए गाइज, 31 चाहिए ना। तो देखो आंसर मिला है कि नहीं मिला है, 30 का 31 हो गया। स्टिल आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि जैसा ऊपर दिख रहा है एन प्लस प्लस, वैसा तो अभी भी नहीं दिख रहा है ना। आप तो अभी भी जो काम कर रहे हो वो तो ऑपरेटर फंक्शन का यूज करके ही Operator Overloading अचीव कर रहे हो। मुझे तो इसका सपोर्ट चाहिए था, तो सच में इसका सपोर्ट मिला है कि नहीं मिला है ये चेक करने के लिए इसे हम पहले हटा देते हैं यहाँ से गाइस। और देखो इसे मैं कमेंट बना देता हूँ। और ऐसा आपने लिखने के बाद, यानी कि ये जो आपने सब कुछ अब तक कोडिंग की है, और ऐसा अब आप सिंटैक्स लिखते हैं, एन वन ऑफकोर्स होना चाहिए, एन वन प्लस प्लस, तो क्या आपको सपोर्ट मिलता है? चलो चेक करते हैं। तो इसे करते हैं कंपाइल, और आप देख सकते हैं गाइस कोई एरर नहीं है, बट एक छोटी सी वार्निंग है। वार्निंग भी सिंपल सी है, overloaded prefix operator plus plus is use as a postfix operator. Compiler का इतना ही कहना है कि इसे एन वन के पीछे लगाने के बजाय थोड़ा सा आगे लगा लो, क्योंकि इसके भी दो टाइप होते हैं गाइस, जो होता है इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट, वो एज अ प्रीफिक्स ऑपरेटर भी काम कर सकता है और पोस्टफिक्स भी कर सकता है, तो वो भी हम देखेंगे। तो इसे हम करते हैं रन, और देखो गाइस अब क्या हो रहा है, 30 का 31 यहाँ पे हो चुका है। यानी कि जो अर्लियर जिसका आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा था, इसका बिल्कुल आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा था, कंप्यूटर एरर बता रहा था कि वो इलीगल स्ट्रक्चर ऑपरेशन है। आप देख सकते हैं कि इसका यूज करके इसे क्या बोलते हैं, ऑपरेटर फंक्शन को आपने यहाँ पे डेवलप किया है गाइस, आपने उसकी कोडिंग लिखी है, पहले आपने यहाँ पे डिक्लेयर किया है, इसके बाद आपने यहाँ पे डिफाइन किया है, तो आपने फोर्सफुली ये सब कुछ चीजें की हैं। बट जो सिंटैक्स हमने रखा है, जैसा बिल्कुल सिंटैक्स किसके साथ काम करता था, बिल्टिन के साथ, उस सिंटैक्स का सपोर्ट आप यहाँ पे लेके आ गए। बट कैसे लेके आए गाइस, Operator function के थ्रू लेके आ गए। यानी कि इस प्लस प्लस को आपने ओवरलोड किया है, यानी कि एक्स्ट्रा टास्क दिया है क्या करने के लिए, वैल्यू इंक्रीमेंट करने के लिए, नॉट ओनली सिर्फ बिल्ट इन डेटा टाइप की बट ऐसे वाले ऑब्जेक्ट की भी। अब खास बात यह है कि इसे हम प्लस प्लस जैसे हमने यहाँ पे लिखा है ना पोस्टफिक्स में, आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं गाइस, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों का मीनिंग सेम ही होता है अनलेस आप इसे किसी एक्सप्रेशन में यूज ना करो। तो अब सच में वैल्यू इंक्रीमेंट हुई है कि नहीं हुई है ये चेक करने के लिए यहाँ पे मैं 45 लिख देता हूँ। यहाँ पे भी आप वैल्यू चेंज कर सकते हैं ताकि अलग अलग आपको अच्छे से आउटपुट मिले। तो आप यहाँ पे आप कंपाइल और रन करके देखो, आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएंगे। बिल्डिंग के साथ भी वो प्लस प्लस काम कर रहा है और सेम किसके साथ काम कर रहा है गाइस, ऑब्जेक्ट के साथ भी काम कर रहा है। तो ऐसा आप कोई भी Unary operator overload कर सकते हैं। I hope so कि आपको इतना समझा हो। अब रही बात इसमें हम क्या कर सकते पता है, ये जो प्लस प्लस ऑपरेटर है ना गाइस, एक से ज्यादा भी वैल्यू का इंक्रीमेंट कर सकता है या डिक्रीमेंट भी कर सकता है एज पर जैसा आपने प्रोग्राम किया होगा वैसे। अब देखो मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा बी नाम का वेरिएबल लिया है, तो क्यों ना और एक यहाँ पे वेरिएबल पास कर दिया जाए। तो मैंने यहाँ पे y लिखा है और वो जो b नाम का वेरिएबल लिया था ना उसमें हम y की वैल्यू स्टोर कर देंगे। ओके, और अब डिस्प्ले करना है आपको वैल्यू, तो क्यों ना सी आउट और b की वैल्यू यहाँ पे क्या कर दे, डिस्प्ले कर दे। ऐसा इसके साथ हो सकता है क्या बिल्टिन के साथ कि एक ही बार आप प्लस प्लस लिखो और सब वेरिएबल की वैल्यू एक से इंक्रीमेंट हो जाए? नहीं, यही तो फायदा उठाना है गाइस हमें। अभी जब हमको सपोर्ट नहीं मिल रहा था तो एक की भी वैल्यू इंक्रीमेंट नहीं हो रही थी, अब जब आपको सपोर्ट मिल गया है तो आप कितने भी वेरिएबल की वैल्यू एक साथ इंक्रीमेंट कर सकते हैं। तो आप कोडिंग में देख सकते हैं, पहले मैंने ए की वैल्यू इंक्रीमेंट की और उसके बाद बी की वैल्यू इंक्रीमेंट की। आप चाहें तो डायरेक्ट भी ऐसा लिख सकते गाइस, वो मैंने बस ऐसे ही लिखा है। आप लगता है ना आपको कि ए प्लस प्लस और बी प्लस प्लस लिखो, बिल्कुल आप खुशी से वहां पे लिख सकते हैं। बस आपको अभी कॉलिंग करते समय नहीं क्या दो वैल्यू भेजनी पड़ेंगी, क्योंकि अब एक्स और वाई है वहां पे, तो एक वैल्यू मैंने यहाँ पे भेज दी 23, एक 45 और 23 है। तो डिस्प्ले करते समय बराबर वैल्यू डिस्प्ले होंगी, आपको कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि वो दो डिस्प्ले करेगा कि नहीं करेगा। वो ऑब्जेक्ट है गाइस, ओके, और ऑब्जेक्ट के अंदर बहुत सारी कोडिंग हो सकती है, बहुत सारे वेरिएबल हो सकते हैं एंड सो ऑन। तो हमारे लिए ये फिर भी काम करेगा। मैंने ये जो प्लस प्लस एन वन करूँ या एन वन प्लस प्लस करूँ तो भी हमारे लिए अच्छे से वर्क करेगा। तो चलो ये सच में वर्क करता है कि नहीं करता है वो चेक कर लेते हैं गाइस। इसे मैं करता हूँ कंपाइल और आप देख सकते हैं कोई एरर नहीं, और इसे मैं करता हूँ रन तो आप देख सकते हैं वैल्यू ऑफ एन वन क्या था हमारा 45 और 23 था, और अब देखो value of N one after increment क्या बन गया 46 एंड 24 बना है। आप बोलेंगे सर ये नीचे नीचे क्यों आया है, क्योंकि आपने वहां पे एंडल लगाया है ना इसलिए। और अच्छा दिखाना है आपको इसे तो एक काम करते हैं ना गाइस, ये जो डिस्प्ले नाम का हमारा फंक्शन है एक एंड एल यहाँ से हटा देते हैं और इसके जगह पे मैं स्पेस दे देता हूँ ताकि और अच्छे से दिखे वो। इसे फिर से रन करते हैं और आप देख सकते हैं अभी क्या आ रहा है मैसेज यहाँ पे। ऊपर जो है वो नॉर्मल वेरिएबल है और यहाँ पे देख सकते हैं value of n one forty five and twenty three and value of n one after increment forty six and twenty four। तो हो गया गाइस। आप ऐसे यहाँ पे दो वेरिएबल नहीं तीन वेरिएबल, बट कोडिंग में कोई फर्क पड़ा है क्या? मतलब कॉलिंग में कोई फर्क पड़ा है क्या गाइस? नहीं, वैसे का वैसा ही है। अब ये बिल्ट इन के साथ एक ही वेरिएबल की वैल्यू इंक्रीमेंट कर सकता है, बट ऑब्जेक्ट के साथ ऑब्जेक्ट ने जितने वैल्यू रीड की है उस सब की वैल्यू आप एक से इंक्रीमेंट कर सकते हैं। तो सिर्फ प्लस प्लस के लिए ये कर सकते हैं क्या? नहीं गाइज, आप इसके जगह पे माइनस माइनस लिख सकते हैं। बट माइनस माइनस अगर लिखते हैं और इसे अगर आप कंपाइल करते हैं तो एरर आएगा। देखो इलीगल स्ट्रक्चर ऑपरेशन। आप बोलेंगे सर ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपने जो ऑपरेटर फंक्शन बनाया था ना गाइज, वो किसके लिए बनाया था? प्लस प्लस के लिए, माइनस माइनस के लिए बनाया है क्या? नहीं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको माइनस माइनस का सपोर्ट मिलेगा तो देखो क्या क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे। ये जो प्लस प्लस है इसके जगह पे क्या करो, माइनस माइनस। ऊपर भी जहां पे आपने डिक्लेयर किया है वहां पे भी क्या करो, माइनस माइनस। ओके, और बस ये गलती नहीं करना है आपको कि यहाँ पे कोडिंग में आप प्लस वन कर दो। देखो ऐसा करने से भी वो प्लस वन होता है, बट वो अच्छी बात नहीं है ना कि आपने क्या कर दिया है, आपने कॉलिंग करते समय क्या बोला कि वो माइनस माइनस करेगा और यहाँ पे अंदर में कोडिंग क्या लिखी है आपने, प्लस की, तो इससे उसका मीनिंग चेंज हो गया ना। मीनिंग नहीं चेंज हो गया गाइस, देखो ये वर्क करता है। अगर आप इसे रन करोगे तो आपको आंसर देखो 45 का 46 बन गया है, वो इंक्रीमेंट है, बट कॉल करते समय मैंने तो डिक्रीमेंट ऑपरेटर का नाम लिखा है वहां पे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसी गलती मतलब ये रूल है कि आपको उसका मीनिंग चेंज नहीं करना है, इसलिए एज अ गुड प्रोग्रामर आपको यहाँ पे क्या करना है, माइनस करना है, अदरवाइज आपने उसकी मीनिंग चेंज कर दी है। यहाँ पे जो प्लस प्लस था यहाँ पे हम माइनस माइनस कर देते हैं और मैसेज में इंक्रीमेंट की जगह डिक्रीमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने डिक्रीमेंट किया गाइज और नीचे भी हम यहाँ पे डिक्रीमेंट कर देते हैं और देखो अब ये वर्क करता है या नहीं। जैसे आपने रन किया देखो वैल्यू ऑफ एन 15 था, 14 हो गया, इधर 45 23 था तो 44 और 22 हो गया। दैट्स इट गाइस, खत्म। तो इसी को बोलते हैं Operator Overloading और उसे अचीव करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, ऐसे ऑपरेटर फंक्शन का यूज करना पड़ता है। आई होप सो कि आपको इतना समझा हो। अब रही बात गाइस, एक क्वेश्चन आता है जहां पे पता है यूनरी माइनस साइन का यूज करके आपको उसको ओवरलोड करना है। देखो जैसे कि अगर मैं गाइस मैं यहाँ पे माइनस एन लिखूं ना तो इसका कोई मीनिंग नहीं है। जैसे कि आप किसी वेरिएबल के सामने माइनस एन लिखते हैं और अगर इसे आपको रन करते हैं ना तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, जैसी कि वैसी वैल्यू रहेंगी। मैं आपको बताने के लिए देखो गाइस यहाँ पे क्या करता हूँ, इस चीज को मैं सब कुछ कमेंट बना देता हूँ ताकि वही एक्टिवेट रहे और आफ्टर माइनस ऐसा मैंने यहाँ पे लिख दिया और रन करके देखो आपको क्या आउटपुट मिलता है। Value of n is equal to fifteen and value of n after minus fifteen ही होता है। इसका कोई मीनिंग नहीं है जब तक कि आप इसे ऐसा ना लिखो, n is equal to minus n ऐसा लिखोगे तो ही ये वर्क करेगा। तो आप देख सकते हैं, आप ऐसा आप करके देखो, देखो एन की वैल्यू पहले 15 थी और माइनस करने के बाद माइनस फिफ्टीन हो गई। बट पता है यहाँ पे तो आपको ऐसा डायरेक्ट सपोर्ट नहीं मिला कि माइनस एन करने से माइनस हो जाओ, जैसे वेरिएबल के साथ नहीं हो सकता है ना। जैसे कि ये फाइव है गाइस, इसके सामने माइनस साइन पुट करूँ तो प्लस का क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। तो वैसा डायरेक्ट अगर आपको करना है तो भी आप कर सकते हैं ऑब्जेक्ट के साथ बाय यूजिंग Operator Overloading. तो बस आपने जो माइनस माइनस को ओवरलोड किया है ना, तो आप जस्ट माइनस साइन को ओवरलोड करो, ठीक है। और देखो अगर आपने यहाँ पे नाम चेंज किया गाइस तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे भी आपको चेंज करना पड़ेगा। और ये आफ्टर डिक्रीमेंट वगैरह था तो यहाँ पे क्या कर दो, आफ्टर माइनस लिख दो। अब यहीं पे चेंजेस करने से काम चलेगा क्या? नहीं, आपको यहाँ पे भी ऑपरेटर का क्या करना पड़ेगा, नाम चेंज करना पड़ेगा। अल्टीमेटली गाइस आपको ऑपरेटर चेंज करना पड़ेगा। ओके, तो ऑपरेटर चेंज नहीं हुआ है तो अब इसको हमने ऑपरेटर को यहाँ पे चेंज किया है। एक कोलन हमारे से हट गया है स्कोप ऑपरेटर का, उसे हमने ठीक कर दिया है। अब कोडिंग में लिखोगे क्या गाइस, तो देखो कोडिंग में जस्ट ऐसा लिखते हैं तो मीनिंगलेस है, माइनस ए, और इधर आप माइनस बी लिखते हैं तो अगेन गाइज ये मीनिंगलेस ही रहेगा ना, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि वेरिएबल को अगर वैल्यू चेंज करनी है तो उसको आपको ऐसा स्टोर करना पड़ेगा आपको ओरिजिनल वेरिएबल में, तभी ये होगा। और इसका यूज करके गाइज अब आप कोई भी वेरिएबल का साइन चेंज कर सकते हैं, जो सपोर्ट पहले नहीं मिल रहा था अभी यहाँ पे मिल सकता है। तो इसे करो आप कंपाइल, देखो एक एरर आया है, सिंपल सा एरर है, यहाँ पे हमारे से सेमीकोलन मिस हो गया है तो मैंने इसे हटा दिया है गाइस। और अब जब इसे आप रन करते हैं तो आप देख सकते हैं 15 का 15 ही रहा, वहां सपोर्ट नहीं मिलता है। और यहाँ पे क्या मिस्टेक हुई हमारे से, 45 23, और यहाँ पे 23 तो माइनस में हो गया और 23 नहीं हो गया है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि मेरे से एक मिस्टेक हुई है, ए की जगह यहाँ पे बी चाहिए था, इसलिए वो ऐसे मिस्टेक हुई है। चलो इसको हमने ठीक किया और इसे अब रन करते हैं तो आप देख सकते हैं 45 23 के आगे कौन सा साइन लगा है, माइनस साइन लगा है, ऊपर में नहीं लगा है। आप समझ सकते हैं ना कि ऐसे नॉर्मल वेरिएबल के साथ ये माइनस साइन नहीं काम करती है, उसके लिए आपको ऐसी कोडिंग लिखनी पड़ती है। तो जो पहले आपको सपोर्ट नहीं मिलता था ऑपरेटर का, देखो यहाँ पे आपको ऑपरेटर का सपोर्ट मिल गया है और बाय Operator function और सिंटैक्स भी आपने चेंज नहीं किया है। ओके गाइस, तो आई होप सो कि गाइस आपको ये पूरे कंसेप्ट क्लियर हो गए होंगे। तो बस एक छोटा सा कंसेप्ट यहाँ पे रह गया है, बस मैं आपको वही बताना है। मेन में हम कुछ भी नहीं करेंगे, मेन जैसा था वैसा ही रहेगा। और ज़रा मैं आपको क्लास के तरफ लेके जाता हूँ और ज़रा इमेजिन करो गाइस, अगर यहाँ पे ऐसा वर्ड लिखा होता तो गाइस फ्रेंड करके, इसका मीनिंग आप समझते हो, हमने Friend function ये टॉपिक अच्छे से पढ़े हैं। अगर किसी फंक्शन के सामने आप फ्रेंड लिखते हैं तो पता है इसका मीनिंग सबसे पहले क्या होता है, ये जो हमारा फंक्शन है वो क्लास का मेंबर नहीं रहेगा। फ्रेंड कौन रह सकता है, क्लास के बाहर का ही फंक्शन फ्रेंड रह सकता है। तो पहले तो वो था, अब नहीं है, क्योंकि हम थोड़ा सा प्रोग्राम में चेंजेस करना चाहते हैं। अगर वो फंक्शन उस क्लास का मेंबर नहीं है गाइस, तो ये नंबर नाम का क्लास और स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर आप लिख पाओगे क्या? नहीं लिख पाओगे। और आपको ऐसा एक नॉर्मल सा फंक्शन यहाँ पे बनाना पड़ेगा। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ गाइस यहाँ पे? और मैं चाहता हूँ कि फिर भी ये वर्क करे, तो सबसे पहले तो अब मेन में आओ। मैं कुछ चेंजेस नहीं कर रहा हूँ कोडिंग में, बस मैं आपको ये समझा रहा हूँ क्या इस फंक्शन को अब N1 कॉल कर पाएगा क्या? कर पाएगा गाइस? नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि ऑपरेटर अब उस क्लास का मेंबर नहीं रहा है। तो मेंबर को ही कॉल किया जाता है N1 से, या ऑब्जेक्ट का यूज करके आप यहाँ पे डिस्प्ले देख सकते हैं, यहाँ पे डिस्प्ले, यहाँ पे गेट डेटा देख सकते हैं आप। यहाँ पे अब पॉसिबल नहीं है, बट फिर भी मुझे N1 की ही वैल्यू को माइनस करना है या इंक्रीमेंट करना हो, डिक्रीमेंट करना हो, तो आपको अब पता है यहाँ से क्या करना पड़ेगा, N1 को पास करना पड़ेगा। मतलब अल्टीमेटली गाइस सामने वाला N1 निकल के यहाँ पे चला गया है। आपको वैल्यू पास करनी थी ना कैलकुलेशन के लिए, तो अगर वो साथ में नहीं जा रहा है कॉलिंग में तो फोर्सफुली भेजो यहाँ से। आपने यहाँ पे पैरामीटर भेजा है आर्गुमेंट बना के उसे, तो अगर वहां पे चेंजेस हुए हैं तो गाइज यहाँ पे भी चेंजेस होते हैं। इसके अंदर क्या आ रहा है, नंबर N1 आ रहा है, ठीक है गाइज। और अभी इसके बाद यहाँ पे भी आपको डिफाइन करते समय क्या लिखना पड़ेगा, N1 लिखना पड़ेगा। और रही बात अब गाइज, ये तो कोडिंग हमारी रही नहीं है तो इसे मैं हटा देता हूं। तो अब किसकी वैल्यू आपको चेंज करनी है, ए और बी का एक्सेस मिल सकता है क्या आपको वहां पे? नहीं मिल सकता है ना। तो आप देख सकते हैं ना, इसे अगर आप कंपाइल भी कर लो गाइज तो भी दो दो एरर आएंगे, undefined symbol A, undefined symbol B. क्यों होगा ऐसा? जब तक आप इसके सामने अब ऑब्जेक्ट का नाम नहीं लिखते थे। आपको लग रहा होगा सर पहले तो नहीं लिखा था, तो पहले वो फ्रेंड भी कहाँ था गाइस, वो तो उसका मेंबर था। तो आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा। तो ये जो माइनस साइन है ना गाइज, अब ये माइनस साइन आपको इसके सामने ऐसा लगाना पड़ेगा। वैसे ही यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, एन वन डॉट बी लिखना पड़ेगा। और सच में ये काम करता है या नहीं करता है, चलो चेक करते हैं। सबसे पहले इसको मैं ठीक कर देता हूँ, अब इसे कंपाइल करते हैं, कोई एरर आया क्या? तो आपको आउटपुट याद है ना गाइज, हमने क्या भेजा था, 45 और 23 भेजा था, उसके सामने माइनस लगना चाहिए ना। देखो माइनस लगता है या नहीं लगता है, तो आप ऑब्जर्व करोगे कहीं पे भी माइनस नहीं लग रहा है। ऊपर तो पॉसिबल ही नहीं था, वो तो इंटीजर वेरिएबल्स थे। और यहाँ पे जब सपोर्ट मिल रहा था आपको, जब वो फ्रेंड फंक्शन नहीं था, फ्रेंड बनाने के बाद नहीं हो रहा है, तो क्यों नहीं हो रहा है वो समझना जरूरी है। देखो गाइस, जब आप यहाँ से वैल्यू पास करते हैं ना, तो वैल्यू कॉपी होती है, तो वैल्यू N1 में कॉपी हो गई और फिर N1 के अंदर के चेंजेस हुए। आप बोलेंगे सर वहां पे तो N1 है, बट वो N1 मेन में है गाइस, वो ये पास की हुई वैल्यू है। यहाँ पे अगर x भी होता तो भी वैल्यू कॉपी होती, और यहाँ पे N1 है तो भी वैल्यू कॉपी हुई। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि दोनों भी अलग अलग हैं, बट मुझे दोनों को सेम बनाना है, तो पता है यहाँ पे आपको रेफरेंस वेरिएबल का यूज करना पड़ता है। तो इसके सामने आप जस्ट नहीं क्या गाइस, ये एंड साइन लगा दो। हमने रेफरेंस वेरिएबल टॉपिक पढ़ा है, तो अब पता है क्या हो गया, ऐसा लिखने से मेन वाला n1 और इस फंक्शन वाला n1 दोनों सेम हो गया है और इसके वजह से यहाँ पे जो चेंजेस होंगे वहां पे रिफ्लेक्ट होंगे। तो हमने ये टॉपिक पढ़ा है गाइज ऑलरेडी रेफरेंस फंक्शन वाला। तो अगर आप फ्रेंड बनाते हैं ना स्पेशली यूनरी ऑपरेटर में और उसका यूज करके ऑपरेटर फंक्शन डिजाइन करते हैं तो ये प्रॉब्लम आ सकती है, बट इसका सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। और आप इसे रन करोगे तो गाइज देख सकते हैं 45 का माइनस फोर्टी फाइव हो गया और 23 का माइनस ट्वेंटी थ्री हो गया है। तो इसके ऊपर इसके फीचर्स पूछे जाते हैं Friend function के। देखो गाइज Friend function दो टाइप के हो सकते हैं, एक तो वो क्लास का मेंबर हो सकते हैं या तो फ्रेंड हो सकते हैं। अगर वो क्लास का मेंबर है और वो Unary operator overload कर रहे हैं तो आपको वैल्यू पास करने की जरूरत नहीं पड़ती है ऐसी। क्यों नहीं पड़ती आपको समझाना। जैसे देखो ना गाइस, आप गेट डेटा को कॉल करते समय इसके अंदर n1 भेज रहे हैं क्या, डिस्प्ले करते समय आप n1 भेज रहे हैं क्या? नहीं, आप उसी से कॉल कर रहे हैं और जो कॉल करता है ना वो उसके साथ में जाता ही है, तो आपको उसको अलग से भेजने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो डिस्प्ले गेट डेटा उनके मेंबर्स थे। तो पहले हमारा जो ऑपरेटर माइनस नाम का जो फंक्शन था वो उसका मेंबर था, तो अभी मैंने दूसरा टॉपिक शुरू किया है, मैंने उसको घर के बाहर निकाल दिया है इनको, और इसको मैंने फ्रेंड बनाया है। ये फ्रेंड है, जस्ट बाहर का फंक्शन को फ्रेंड बनाया है। तो फ्रेंड में फ्रेंड को तो आप ऑब्जेक्ट से कॉल नहीं कर सकते हैं ना, उसे कॉल करना हो तो आपको नॉर्मल फंक्शन जैसे कॉल करना पड़ता है, बट वैल्यू तो आपको चेंज करनी है, इसलिए आपको उसके साथ स्पेशली वैल्यू अलग से पास करनी पड़ती है। ओके, तो यूनरी ऑपरेटर को अगर आप ओवरलोड कर रहे हैं और वो Friend function है तो एक argument आपको पास करना पड़ता है, और ये हमारे ऑपरेटर फंक्शन का एक कैरेक्टरिस्टिक है। ठीक है, मेंबर के लिए नहीं करना पड़ता है और Friend function के लिए करना पड़ता है। तो गाइज आई होप सो कि आपको टॉपिक अभी और अच्छे से समझे होंगे। थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है गाइज, आप फर्स्ट टाइम ये चीज देख रहे हैं तो समझने के लिए डिफिकल्टी जा सकती है। जब तक आप उसकी खुद से प्रैक्टिस नहीं करके देखोगे, खुद आप प्रोग्राम बिना देखे टाइप नहीं करोगे, जब तक पूरे कंसेप्ट आपको समझेंगे नहीं तब तक ये नहीं समझता है। मतलब कि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे ना अच्छे से गाइस, ये आपके पल्ले नहीं पड़ने वाला है। ओके, थोड़े ट्रिकी टॉपिक है ये मुझे भी पता है, बट आप इसे कर सकते हैं। एक बार फिर से वीडियो देखो। तो गाइज आप इसकी रिक्वायरमेंट देखो, ऑपरेटर फंक्शन का कब यूज़ करना पड़ता है आपको। एक्चुअली हमें सिंटैक्स कॉमन रखना था, बस इतना ही था कि जैसे यहाँ पे सिंटैक्स काम करता है ना, तो मैं चाहता था कि ऐसा सिंटैक्स यहाँ पे भी वर्क करे, इसलिए हमने Operator Overloading ये कंसेप्ट स्टडी किया है। तो देखो गाइज, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको इसको कितना समझना है या कितना सीरियसली पढ़ना है, सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है। जितना मेरा काम था इसे समझाने का मैंने आपको समझाया है। नेक्स्ट क्लास में हम बाइनरी ऑपरेटर को ओवरलोड करके देखने वाले हैं। अभी नहीं समझा तो वहां पे भी समझने के चांसेस हैं, बट अगर यहाँ पे समझता है तो वो टॉपिक और अच्छे से समझेंगे आपको बाइनरी वाले। और अगर ये दोनों क्लास के टॉपिक आपको समझ गए तो इसकी theory भी आपको समझ जाएंगी। तो गाइज आज के क्लास के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you guys.